Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. Happy Bitcoin halving day guys. Finally जो बड़ा इवेंट था bitcoin का वो हो गया यहाँ पे कंप्लीट। जो ब्लॉक्स थे वो भी यहाँ पे कंप्लीट हो गए हुए हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि इसका क्या इंपैक्ट bitcoin की प्राइस में हमें देखने को मिलता है। पास्ट हिस्ट्री यहाँ पे क्या बोलती है, इसके कितने टाइम बाद bitcoin एक्चुअल में डिस्कवरी मोड में आता है, जहां से bitcoin का रेजिस्टेंस जो होता है वो लगातार यहाँ पे टूटते रहते हैं। उसको एक बार यहाँ पे आज के वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं क्रिप्टो एनालिस्ट पे। मार्केट कैप 2.2% अप है। वॉल्यूम के बारे में बात करेंगे 6.1% डाउन है। इनफ्लो का कोई डेटा रात 12 बजे से अब तक देखने को नहीं मिला है। Fear and greed index greed में है 66 में पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स है बाय के तरफ, और हीट मैप काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। बीटीसी 3 पॉइंट, सॉरी अपडेट हो गया डेटा हमारे <laughs> बोलते ही। बीटीसी 2.98% अप, इथीरियम 1.69% अप यहाँ पे चल रहा है। bitcoin के चार्ट की बात करेंगे गाइस अगर, तो जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, bitcoin का प्राइस है 64,224। जो सपोर्ट जोन है हमारे पास 59,000 का, वो अभी भी बना हुआ है यहाँ पे। कल भी हमने इसी बारे में बात करी थी, ये सपोर्ट जोन बार बार अभी यहाँ पे टेस्ट हो रहा है। और नॉर्मली ऐसा देखा है कि जब एक एरिया बार बार यहाँ पे टेस्ट होता है तो वो टूट सकता है यहाँ पे। तो इसका ध्यान रखेंगे कि अगर ये एरिया टूटता है तो altcoins की जो हालत है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ख़राब हो सकती है, क्योंकि मार्केट में नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, नेगेटिव न्यूज़ भी है, जिसका इम्पैक्ट हमें नेगेटिव देखने को मिल सकता है। तो अगर फ्यूचर ट्रेड ले रहे हैं, स्टॉप लॉस का और लिवरेज का यहाँ पे ध्यान रखिएगा। जब तक 59,000 के ऊपर है तब तक कोई चिंता का विषय नहीं है, लेकिन अगर ये एरिया टूटता है तो पैनिक मोमेंट यहाँ पे आपको bitcoin में पड़ता हुआ देखने को मिल सकता है। bitcoin halving को थोड़ा सा यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। देखिए सिंपल टर्म्स में आप लोगों को बता रहा हूं मैं, वो ये है कि जब भी bitcoin की हाविंग होती है तो जो डेली के bitcoin जनरेट होते हैं वो हाफ होते हैं, तो जो माइनर्स को रिवॉर्ड है वो यहाँ पे हाफ होता रहता है। अगर आप फर्स्ट bitcoin का देखेंगे जब हाविंग हुई थी वो हुई थी 28 नवंबर 2012 को। उस टाइम पे bitcoin पर डे के क्रिएट होते थे 3600। 9 जुलाई 2016 को जब हाविंग हुई तो ये हाफ होके 1800 हो गया। या इलेवेंथ में 2020 को जब हाविंग हुई तो ये हाफ हो गया, यानी कि 900। और जो फर्स्ट यहाँ पे रिसेंट हाविंग हुई है दैट इज 20 अप्रैल 2024 को, वहां पे जो पर डे के bitcoin क्रिएट होते थे वो हो गए यहाँ पे हाफ, दैट इज 450 bitcoin. एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज है जो यहाँ पे bitcoin halving को यूनिक बनाती है, वो है bitcoin का प्राइस। अगर आप देखेंगे जब bitcoin का फर्स्ट हाविंग हुआ था, हाविंग से एक साल पहले bitcoin का प्राइस था 2.65 डॉलर, हाविंग के टाइम पे bitcoin का प्राइस था 12 डॉलर, और हाविंग के एक साल बाद bitcoin का प्राइस हुआ 964 डॉलर। अगर आप सेकंड हाविंग की बात करेंगे तो हाविंग से एक साल पहले bitcoin का प्राइस था 270 डॉलर, हाविंग के टाइम पे bitcoin का प्राइस था 663 डॉलर, हाविंग के एक साल बाद bitcoin का प्राइस हुआ 2550। अगर आप देखेंगे यहाँ से तो सीधा ऑलमोस्ट एक जीरो की तरफ हम लोग गए हैं।
आप बात करेंगे अगर इलेवेंथ में 2020 की, यानी कि थर्ड हाविंग की, तो bitcoin की हाविंग से पहले bitcoin का प्राइस था 7221। यहाँ पे हमें हाविंग के टाइम पे बहुत बड़ा पंप देखने को नहीं मिला। उस टाइम पे bitcoin का प्राइस था एट सेवन फोर्टी डॉलर, पर हाविंग के एक साल बाद bitcoin का प्राइस पहुंच गया था 55,206 डॉलर। इस बार इस डेटा के अकॉर्डिंग अगर हम करंट डेटा को समझना चाहें तो हाविंग से ठीक एक साल पहले bitcoin का प्राइस था eighty, twenty eight thousand three seventy dollar और आज वो प्राइस हो गया है 63,809 यहाँ पे जब हाविंग हुई है। तो अगर हम लोग देखें तो 2016 को हम लोग यहाँ पे कुछ रिपीट करने की कोशिश कर रहे हैं और अगर वो चीज़ भी यहाँ पे होती है तो यहाँ से बहुत ईजीली bitcoin का प्राइस आपको अगले एक साल के अंदर फोर एक्स जाता हुआ देखने को मिल सकता है, यानी कि आप टू, टू फोर्टी से टू सिक्सटी डॉलर की यहाँ पे बात कर रहे हैं। लेकिन क्या ये तुरंत हो जाएगा? क्या चार्ट और पैटर्न यहाँ बोल रहे हैं और क्या पास्ट हिस्ट्री बोल रही है, उसको एक बार यहाँ पे कंप्लीटली समझने की कोशिश करते हैं। जहां से क्या होता है हाविंग के तुरंत बाद वो आपको देखने को मिलेगा। तीन लास्ट डेटा मैंने आपके सामने यहाँ पे निकाले हैं, उसको एक बार अभी यहाँ पे एनालाइज करने की कोशिश करें, क्योंकि कई लोगों के क्वेश्चन है हाविंग हो गई है पर bitcoin के प्राइस में तो पंप देखने को मिला ही नहीं है। देखो समझो एक चीज, हम 2012 की बात कर रहे हैं, अगर आप देखोगे तो 2012 की जब हाविंग हुई थी वो टाइम पे bitcoin का प्राइस 12 डॉलर के नियर अबाउट था, वही हम लोगों ने यहाँ मेंशन भी किया हुआ है। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये जो पूरा 47 डेज की साइकिल थी, यानी कि नियर अबाउट डेढ़ महीने की साइकिल थी, इसमें अगर आप देखेंगे तो bitcoin के प्राइस में कोई बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला। यहाँ पे 12 डॉलर थे और अगर आप एक महीने बाद भी देखोगे तो 13-14 डॉलर पे ही थे। तो यहां से एक्चुअल में पंप स्टार्ट हुआ। तो अगर हम लोग देखें तो 2012 में नियर अबाउट 47 डेज bitcoin को लगे थे, जहां से उसने एक्चुअल में रैली यहां पे ली है। इस चीज को अगर हम लोग समझना चाहें, इससे जो नेक्स्ट हुआ था halving, that is in 2026, 2016, 26 तो मैं तो खैर होगा। अगर यहाँ पे आप देखो तो bitcoin halving के टाइम पे bitcoin का प्राइस था नियर अबाउट 652 डॉलर। अब अगर इस हिसाब से हम लोग bitcoin के प्राइस को देखें तो यहाँ पे आप देखिए bitcoin के प्राइस ने डंप लिया, उसके बाद bitcoin एक ही रेंज पे चलता रहा यहाँ पे। तो नियर अबाउट 117 डेज बाद bitcoin ने एक्चुअल में जब सेम लेवल पे आया जहां पे हाविंग में था, उसके बाद bitcoin के प्राइस में यहाँ पे रैली आपको देखने को मिली है। अगर मैं इसको थोड़ा और भी लंबा करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, तो ये 162 डेज होगा, पर छोड़ देते हैं, ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगर हम लोग देखें तो यहाँ से एक ठीक ठाक लेवल का प्राइस मूवमेंट हमें देखने को मिल गया था। तो फर्स्ट टाइम में हमें कितने डेज लगे यहाँ पे?
Forty seven days, second time हमें लगे यहाँ पे वन वन सेवन, यानी कि एक सौ सत्रह दिन, नियर अबाउट आप बोल सकते हो इसको चार महीने। अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग जो लास्ट हाविंग हुई थी यानी कि दो हज़ार बीस में, वहां क्या हुआ था, तो अगर आप देखो हाविंग के टाइम पे bitcoin का प्राइस था eight thousand six hundred twelve dollar, यहां से पंप हुआ ये और ये टेन थाउजेंड पे गया, उसके बाद ये नीचे आया। पर अगर आप एक्चुअल में देखोगे ना तो नियर अबाउट सेवेंटी वन डेज बाद bitcoin के प्राइस में एक्चुअल पंप हमें देखने को मिला था, जहां पे bitcoin ने हाविंग से अच्छा एक रैली यहां पे दिखाई थी। अब अगर आप इन सब चीज़ों को यहाँ पे लगाना चाहें तो अगर हम देखें तो तीन अलग अलग डेटा है हमारे पास। फर्स्ट वन है 47 डेज, सेकंड वन है हमारे पास 117 डेज, अगला है हमारे पास यहाँ पे 71 डेज। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो ऐसा नहीं है कि हाविंग के तुरंत बाद आपको bitcoin के प्राइस में अब एक रैली देखने को मिलेगी। पास डेटा के हिसाब से रैली का मतलब ये है कि यहाँ से bitcoin एक लाख डॉलर चला जाए। कई लोगों के क्वेश्चन थे हाविंग हो गई है यहाँ पे, पर हुआ ही नहीं है कुछ, हाविंग से तो प्राइस का पंप होना चाहिए था। पर आप समझो इसमें टाइम लगता है। नॉर्मली बस इतना है खाली, जो लॉजिकली यहाँ पे चेंज आता है वो ये है कि जो पर डे के bitcoin जनरेट हो रहे थे अब वो यहाँ पे 450 जनरेट होंगे। अब अगर वो 450 जनरेट होंगे तो मार्केट में सप्लाई का जो क्रंच है वो यहाँ पे आएगा। ऑलरेडी etf बाय कर रहे हैं तो जो सप्लाई में क्रंच आने वाला है वो आपको देखने को मिलता है। तो थोड़े टाइम बाद इसका इंपैक्ट आपको bitcoin के प्राइस में देखने को मिलता है। एक और चीज, bitcoin halving को अगर आप गूगल ट्रेंड पे चेक करना चाहेंगे तो वो भी इस बार सबसे ज्यादा चेक हुआ है। ये क्लियर इंडिकेशन है कि एक एडॉप्शन लेवल पे भी और ग्लोबल लेवल पे भी, और मैं आपको ये वर्ल्ड वाइड डेटा बता रहा हूँ, मैं करंटली यहाँ पे दुबई में हूँ तो मैं आप लोगों को यूएई का डेटा नहीं दिखा रहा हूँ, वर्ल्ड वाइड डेटा दिखा रहा हूँ। तो आप यहाँ से देख सकते हो कि चीज़ें बदल रही हैं। यहाँ पे थोड़ा टाइम का वेट करना पड़ेगा हाविंग के बाद, पर चीज़ें काफ़ी बेटर हो रही हैं। पर क्या इस बेटर का मतलब आप bitcoin का प्राइस नीचे नहीं जाएगा? वो पंप डंप सिनेरियो, वो दस परसेंट बीस परसेंट के पंप, बीस परसेंट के डंप, जहां से लिक्विडेशन होगा, जहां से मार्केट क्रैश होगा, नेगेटिव अपडेट्स आएगा, वो सब चलता रहेगा। पर थोड़े टाइम बाद उम्मीद है कि यहां से अब आपको bitcoin एक्चुअल में डिस्कवरी मोड पे जाता हुआ देखने को मिलेगा, जिसका हम लोग पिछले चार साल से वेट कर रहे थे। और जब वो इवेंट आएगा यहाँ पे, उसके बाद आप लोगों को ऑल्ट कॉइन्स में रैली देखने को मिलेगी। तो जो दिमाग में क्वेश्चन है, bitcoin अब यहाँ से जाता ही रहेगा नीचे, ऊपर नहीं आएगा, ऐसा नहीं है। थोड़े टाइम बाद आपको वो चीज़ यहाँ पे देख, हो, देखती हुई मिलेगी cryptocurrency इंडस्ट्री में। तो I hope जो भी आपका अभी तक डाउट था bitcoin halving को लेके, वो यहाँ पे क्लियर हो गया। अगर अब, अगर अभी भी कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप वो पूछ सकते हैं। तो गाइस हमारा आज का वीडियो रिगार्डिंग bitcoin halving, कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, एक एक्सचेंज था जिसके बारे में बड़ा अपडेट मुझे आप लोगों को देना था, पर मुझे लगा ये फर्स्ट वीडियो है bitcoin halving के बाद, तो डेडिकेट इसको हाविंग के लिए करें, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देखें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
cryptocurrency मार्केट के रेगुलर अपडेट्स के लिए मैं यहाँ पे टोकन 2049 के इवेंट में हूँ, लेकिन फिर भी जो भी अपडेट मुझे मिल रहा है वो एटलीस्ट आप लोगों को टेलीग्राम पे दे रहा हूँ। तो क्विक अपडेट्स के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करेगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.